फ्रेंड्स, आज ना मेरे यहाँ पे ना दूध फट गया था तो मैं टेंशन में आ गई कि भाई इतना सारा दूध है, वो फट गया, मैं उसका क्या करते हैं। तो भाई मैंने ज़्यादा टेंशन नहीं ली थी क्योंकि मुझे पता है कि मैं एकदम यूनिक मिठाई बनाने वाली हूँ और रक्षाबंधन स्पेशल आ गया है तो मैंने सोचा चलो इसकी मिठाई बनाते हैं और आपसे इसकी शेयर करते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी आपके यहाँ ये दूध फट जाए ना तो बिल्कुल भी आप वेस्ट ना करिए और इसको यूज़ में लाइए और बहुत ही बढ़िया महँगी मिठाई बना के तैयार कीजिए। तो चलिए दोस्तों, देरी ना करके करते हैं अपना video start. Hello everyone, welcome back to my channel Kunj ki rasoi. So दोस्तों, बनाते हैं फटे हुए दूध से ये महँगी मिठाई। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आधी किलो दूध मेरा किचन में ही रह गया था रात में, क्योंकि मैंने बॉईल करना भी भूल गई थी और मैंने ये फ्रिज में भी रखना भूल गई थी। तो ये मैंने क्या करा, सुबह जब मैंने ये बॉईल करा था तो ये बिल्कुल फट चुका था। फटने के बाद मैंने क्या करा, तुरंत से ही दो तीन घंटे के लिए मैंने फ्रिज में रख दिया। फिर जो इसका छेना है ना, बहुत ही अच्छे से छेना एकदम से गाढ़ा गाढ़ा हो गया। हमें इसमें नींबू डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ी, ठीक है। अब क्या करा हमने, फ्रिज में से दो तीन घंटे बाद निकाला तो एक छन्नी ली और इसको ना अच्छे से छान लिया। फ्रेंड्स, आप चाहो तो यहाँ पे कॉटन के कपड़े में भी अच्छे से छान सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास ये वाली छन्नी थी, मैं इसमें छान रही हूँ, ये देखिए। और आप देख सकते हैं जिसका जो ये छेना है ना, मतलब एकदम से बढ़िया हो गया है, ये देखिए परफेक्ट वाला, ये देखिए। तो फ्रेंड्स, अब मैं क्या करूँगी, इसको बिल्कुल अच्छे से नहीं निचोड़ना है, ठीक है। इसमें थोड़ा पानी मतलब मॉइस्चर रहना चाहिए। तो चलिए अब क्या करेंगे, इस जो पानी भरा हुआ बाउल है ना, वो उसको साइड में कर लेंगे और इस छेने को ना एक मैं प्लेट में निकाल लूँगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये पूरा आधी किलो दूध का हमारा छेना बनके तैयार हो गया है, ठीक है। इसको चम्मच से इस तरीके से मैश कर लेंगे ताकि इसमें थोड़ा बहुत भी जो होगा ना मोटा मोटा सा दाना, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा मैश करते हुए। लीजिए गाइस, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से ये मैश भी हो गया है और स्वाद भी बड़ा अच्छा आ रहा था इसका। अब एक गैस पे हमने पैन रख दिया है, फ्लेम को ऑन कर लिया है। अब हम यहाँ पे छेना डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे जो मिठाई बनाने वाले हैं ना हम, तो फ्रेंड्स इसमें बिल्कुल भी हम घी यूज़ नहीं करेंगे। हम बिना घी के ही और बिना दूध, बिना मिल्क पाउडर के इतनी महँगी मिठाई बनाने वाले हैं रक्षाबंधन स्पेशल के लिए, ठीक है। तो चलिए इसको एक मिनट तक अच्छे से भूनने देंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, एक मिनट हो चुकी है, अच्छे से भून गई है ये। ये देखिए बहुत ही बढ़िया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, चीनी डालेंगे। तो फ्रेंड्स, चीनी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने तीन चम्मच डाली है। जैसा भी आप मीठा खाते हो आप वैसा डाल सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद थोड़ा चीनी ना पानी छोड़ता है, तो इसको ना फिर से हम दो मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। लीजिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो चुके हैं और इसमें ना चीनी बहुत ही अच्छे से मिल गई है, कितने अच्छे से आप देख सकते हैं। तो ये थोड़ा चीनी पानी भी छोड़ दिया है। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे एक कटोरी ले लेंगे हम यहाँ पे बुरादा, किसका, गोले का। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे गोले का बुरादा ले लेंगे और इससे ना बहुत ही बढ़िया हमारी मिठाई बनने वाली है। हमने ज़्यादा कुछ नहीं डाला है, खाली छेने में हमने चीनी और एक गोले का बुरादा डाल दिया है। इसको अच्छे से हम मैश करते हुए मिलाएंगे, ये देखिए। और आप देख सकते हैं बिल्कुल ड्राई हो चुका है।
तो चलिए दोस्तों, इसको एक मिनट के लिए और भून लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, एक मिनट हो चुकी है, बहुत ही अच्छे से ये सारी चीज़ें तैयार हो चुकी हैं, भून गए। ये देखिए परफेक्ट। तो हमें ये जो था ना, जो हमें मिश्रण था ना, ये हमारा बिल्कुल हमें ऐसे ही चाहिए था। तो अब क्या करेंगे, फ्लेम को ऑफ कर लेंगे और फटाफट से ना दूसरे बर्तन में इसको निकाल लेंगे। लीजिए फ्रेंड्स, मैंने ये एक प्लेट में ये मिश्रण डाल दिया है और आप देख सकते हैं बहुत ही गर्म हो रहा है। तो चलिए दोस्तों, पहले इसको ना थोड़ा हम ठंडा कर लेंगे, क्योंकि ना बाइंडिंग के लिए भी बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है तो हाथ से छुआ नहीं जा रहा। तो चलिए पहले हम इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं, फिर इसको चेक करेंगे। लीजिए फ्रेंड्स, छेने का मिश्रण ना ठंडा हो चुका है, ये देखिए। और हमें ना पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है, थोड़ा सा गुनगुना हो उस तरीके से रखना है। अब ये बाइंडिंग के लिए भी अच्छे से तैयार हो चुका है इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, हम इसके लड्डू बनाने वाले हैं बिना घी के, बिना दूध के, किस मतलब हमने कुछ भी नहीं डाला, फिर भी इतने बढ़िया लड्डू बन के तैयार होंगे। और स्वाद ऐसा आएगा फ्रेंड, जैसे malai ke laddu नहीं होते, सेम वही स्वाद आएगा। तो ये देखिए कितने बढ़िया से बाइंड हो रहे हैं, आप देख सकते हैं बिना घी के भी, क्योंकि फ्रेंड जो गोल का बुरादा होता है ना, उसमें थोड़ा घी होता है, तो इसकी वजह से हमें घी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना पड़ा। तो चलिए दोस्तों, इसी तरीके से मैं सारे लड्डू बनाकर तैयार कर लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, ये लीजिए हमारे बिल्कुल छेना के लड्डू बनके तैयार हो चुके हैं और लग रही है ना बिल्कुल महँगी मिठाई। देखा ना कि मेरा दूध फट भी गया और मैंने टेंशन बिल्कुल भी नहीं ली, क्यों कि भाई इतनी महँगी मिठाई बना के मैंने तैयार कर ली। और फ्रेंड्स, इसका स्वाद की मैं क्या बात करूँ, जब आप खुद बनाकर खाएँगे ना तब आप बताना कि इसका स्वाद कैसा था। इतना ज़बरदस्त लग रहा था फ्रेंड्स, मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत ही टेस्टी लग रहा था। तो देखा ना मेरा जो दूध फट गया था, तो बिल्कुल मुझे मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी और ना कोई बाहर से सामान लाने की ज़रूरत पड़ी। घर के सामान से ही मैंने ये एक महँगी मिठाई बना के तैयार कर दी है। तो फ्रेंड्स, आप इसको ना रक्षाबंधन स्पेशल में भी बनाकर अपने भाइयों को खिला सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है। अब भले ही आपके घर में दूध ना फटे, बट दूध को फाड़ के आप ये बना सकते हैं, इतनी टेस्टी लगती है। आप अगर दूध को फाड़ोगे ना तो नींबू डाल के फाड़ सकते हैं, बहुत ही ईजी आइडिया है, बहुत ही बढ़िया। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी छेना की लड्डू की रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, भर भर के लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि फटे हुए दूध के छेना के लड्डू आपको कैसे लगे। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सकें और अपने भाइयों को भी रक्षाबंधन स्पेशल पे खिला सकें, इंजॉय कर सकें, तो ज़रूर बनाना। तो चलिए दोस्तों, फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच. बड़े हों तो आशीर्वाद देना, ढेर सारा प्यार देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.